नमस्कार दोस्तों, civil engineering support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कि घर में अगर आप यू शेप्ड स्टेयर बनाना चाहते हैं, चूंकि इस स्टेयर की खासियत ये होती है कि आप देख सकते हैं दीवार के बिल्कुल किनारे किनारे दोस्तों स्टेयर होता है, बीच का जगह बिल्कुल खाली होता है, तो इसको हॉल से भी अटैच किया जा सकता है। और देख सकते हैं यहाँ पे lift दोस्तों बीच में बनाने की यहाँ पे योजना है। तो आखिरकार इस सीढ़ी को किस तरीके से बनवा सकते हैं और किसी भी सीढ़ी को बनवाने का जो मेन फंडा क्या होता है दोस्तों कि हमारा जो लैंडिंग है वो रेस्ट कहाँ पे करेगा। किसी भी तरीके का दीवार की आवश्यकता सीढ़ी casting में नहीं होती है, इस चीज़ को आप भूल जाइए। बहुत लोग क्या करते हैं कि साइड में जो दीवार होता है उस पर दोस्तों पहले क्या करते हैं कि ढलाई करवा लेते हैं, वो चीज़ आपको करने की आवश्यकता नहीं है। आप देख सकते हैं कहीं से भी आपको ब्रिक वर्क इसमें देखने को नहीं मिल रहा होगा दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ आपका जो आरसीसी स्ट्रक्चर है, आपका जो ढलाई वाला पार्ट है, वही आपके सीढ़ी को होल्ड करने के लिए काफ़ी होता है। तो बहुत सारे भ्रम और साथ ही साथ जो पुराना तरीका है उसको आपको समय के साथ छोड़ देना चाहिए। चलिए मैं आपको दिखाता हूं आखिर किस तरीके से सीढ़ी का निर्माण करवाया जाता है। सबसे पहले हमारा सीढ़ी स्टार्ट होता है प्लिंथ लेवल से दोस्तों, वहीं से हमारा फर्स्ट फ्लाइट स्टार्ट होता है। और वहां पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि एक बीम का होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। वहीं से दोस्तों सरिया यानी कि लोहा हमारे सीढ़ी के लिए निकलता है। और ये जो पहला लैंडिंग है दोस्तों, इसको रेस्ट करने को सपोर्ट चाहिए होती है और उसके लिए देख सकते हैं कि बीम यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है। जहां जहां पे हमारा लैंडिंग है दोस्तों वहां वहां पे एक बीम चाहिए ताकि हमारा जो फ्लाइट आया हुआ है इसी बीम पे दोस्तों रेस्ट करेगा। बीम दोस्तों कॉलम में लोड को ट्रांसफर करेगा। देख सकते हैं दोनों बीम यहाँ पे दिख रहा होगा दोस्तों लैंडिंग के दोनों साइड। तो एक तरफ हमारा बीम दोस्तों क्या कर रहा है कि हमारे पहले फ्लाइट को रेस्ट दे रहा है, वहीं दोस्तों दूसरे फ्लाइट को स्टार्ट होने में भी दूसरा बीम मदद कर रहा है। तो कुछ इस तरीके से सीढ़ी का बहुत ही सिंपल सा दोस्तों डिजाइन होता है, बिना ब्रिक वर्क के भी दोस्तों सीढ़ी आराम से बनाया जा सकता है। तो दीवार को दोस्तों तोड़कर या फिर दीवार पे सपोर्ट लगाने की कोई एक्स्ट्रा आवश्यकता नहीं है। सीढ़ी दोस्तों बीम के सहारे भी बनाया जा सकता है। दोस्तों यू शेप सीढ़ी बनाने का जो मेन पर्पस ये होता है कि जो नीचे हमारा फ्री स्पेस मिले, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों फ्री स्पेस के बजाय दोस्तों आप देख सकते हैं कि चारों कॉलम सीढ़ी के अंदर में है, मतलब कि आपको फ्री स्पेस नहीं मिल पा रहा है। तो इस चीज़ से बचने के लिए आप एक काम कर सकते हैं दोस्तों, चूंकि इनको lift लगाना था इसलिए lift के चारों कॉर्नर पर दोस्तों इनको कॉलम दिया जाना था, लेकिन आपको अगर lift नहीं लगवाना है दोस्तों, चूंकि ये कॉमर्शियल बिल्डिंग बन रहा है इसलिए lift की आवश्यकता थी। आपको रेसिडेंशियल भवन में दोस्तों lift तो लगवाना नहीं होता है, तो उस समय क्या कर सकते हैं कि कॉलम को दोस्तों बाहरी भाग में लगाएंगे तो आपका क्या होगा दोस्तों कि जो बीच का एरिया है बिल्कुल फ्री बचेगा। उसको दोस्तों आप चाहे तो हॉल में अटैच करवा सकते हैं या फिर दूसरे चीज में उसको दोस्तों इंगेज करवा सकते हैं। मतलब बीच में सीढ़ी के नीचे आपको बिल्कुल फ्री स्पेस मिलने वाला है। सिर्फ और सिर्फ जो फर्स्ट फ्लाइट रहेगा दोस्तों वही आपको थोड़ी सी डिस्टर्बेंस करेगा, बाकी दो फ्लाइट देख सकते हैं कितना ऊंचाई पे है, मतलब नीचे हम आराम से उस स्पेस को यूटिलाइज कर सकते हैं। फिर मिलते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।